हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप लोग? तो फ्रेंड्स आज आप ना बात करेंगे computed tomography, ये क्या होती है, ये किस तरह अभी अपनी ये एग्जिस्टेंस में आई, इसके क्या क्या अपने को ड्राबैक्स देखने को मिलेंगे, क्या इसके अपने को बेनिफिट्स है, वो चीज़ें ना आप इस वीडियो के अंदर कवर कर देंगे। तो चलिए गाइस, ज़्यादा टाइम ना वेस्ट करते हुए अब अपने टॉपिक को स्टार्ट करते हैं। आपने जैसे डे टू डे लाइफ के अंदर नाम तो सुना होगा, मैंने CT scan करवाया है, मेरे सिर का CT scan हुआ है, मेरे चेस्ट का CT scan हुआ है, कहीं ना कहीं तो ये आपने टर्म सुनी होगी। तो CT scan का सिंपली मतलब है computed tomography. ये computed tomography होता क्या है, इसके लिए आप एक अलग से सेपरेट वीडियो बनाएंगे, लेकिन इसके अंदर ना बेसिक्स बात करेंगे। अगर आप जनरल बात करें तो कंप्यूटर का मतलब है कंप्यूटराइज या डिजिटल बोल सकते हो, और टोमोग्राफी मतलब सेक्शंस की इमेज लेना, ठीक है, सिंपल आप बात कर सकते हैं इसकी। तो चलिए गाइज, तो यहाँ सबसे फर्स्ट पॉइंट ये कह रहा है कि conventional radiographs have a drawback of overlying tissue being superimpose on the image the major limit. सबसे जो अपने रेडियोलॉजी के अंदर एक लिमिटेशन देखने को ये मिल रही थी एक्सरेज की, कि जैसे मान के चलो एब्डोमेन का अपन एग्जांपल ले रहे हैं, उसके अंदर जैसे अपने को किडनी, किडनी के ऊपर कुछ अपने को और ऑर्गन्स देखने को मिलेंगे, या फिर लीवर, लीवर के नीचे अपने को पैंक्रियाज, और ये इस तरह अपन देखेंगे ना तो ये एक दूसरे के ऊपर ये ओवरलैप कर रहे हैं, तो ये ओवरलैप करें तो ये एक्सरे के अंदर अपने को बिल्कुल प्रॉपर नहीं दिखेंगे, ठीक है। तो इसी चीज़ को, इस सुपर इम्पोजिशन को प्रॉपर स्टडी करने के लिए फिर अपनी ये सीटी एग्जिस्टेंस में आई। जैसे ही सीटी आई, सीटी के अंदर अपन बॉडी के सेक्शंस लेते हैं और ये सेक्शंस के थ्रू ना अपन जो भी ये सुपर इम्पोजिशन हो रही थी, सुपर इम्पोजिशन का कंसेप्ट यहाँ खत्म हो गया, क्योंकि आप इमेज ले लेंगे पूरी और उसको फिर अपन रिकॉन, रिकॉन में जाके फिर उनको रिकन्स्ट्रक्ट भी कर सकते हैं। जैसे अपन सामने अभी तो ये ट्रांसवर्स में आ रही थी, एक्सियल बोलते हैं जिसको, उसको अपन कोर्सेज के अंदर भी अपन रिकॉन कर सकते हैं, जो अपना इमेज व्यूअर अपने सॉफ्टवेयर आ रहे हैं आजकल उनके थ्रू। Then ये कह रहे हैं कि और एक और लिमिटेशन थी ना ये अपनी एक्सरेज वाली, तो उसके अंदर ये थी डेंसिटीज और टिश्यू सिमिलरिटीज़ की। हाँ, क्योंकि जैसे मान के चलो जैसे किडनी हो गया, किडनी के साथ कोई भी उसके अंदर अपने को स्टोन वगैरह देखने को मिलेगा तो उनके अंदर डेंसिटीज़ का अपने को ज़्यादा डिफरेंस नहीं देखने को मिलेगा। मेनली बेसिक बात करें आप, टिश्यूज़ के अंदर अपने को ज़्यादा डिफरेंस नहीं देखने को मिलेगा। लेकिन जैसे ही सीटी आई तो सीटी का सबसे बड़ा एडवांटेज अपने को ये देखने को मिल गया। एक तो अपने को ये सुपर इम्पोजिशन का फैक्टर था वो खत्म हो गया, और दूसरा जो टिश्यू डिफरेंस था ना ये खत्म हो गया, क्योंकि सीटी के अंदर अपने को हाउंसफील्ड यूनिट या सीटी नंबर बोलते हैं, उनके थ्रू आप फिर उसकी डेंसिटीज़ को आप पता लगा लेते थे। वो सीटी नंबर होता क्या है उसके लिए भी आप अलग से टॉपिक कवर करेंगे, अभी तो ये बेसिक स्टडी कर रहे हैं, हाँ हाँ ठीक है, जनरल बात कर रहे हैं। Then ये कह रहे हैं कि टोमोग्राफी होता क्या है, टोमो मीन्स टू कट और सेक्शन, ये मैंने आपको स्टार्टिंग में ही बताई थी। तो ये कह रहे हैं कि hence it is a computerised method use to obtain data, transform them into cut sections of the human body. Computer tomography CT scan का सिंपली मतलब ये ह्यूमन बॉडी के सेक्शंस को निकालेगा कंप्यूटराइज मेथड से, ठीक है, और उन्हीं जो सेक्शंस निकालेगा उनको फिर जो भी अपना डॉक्टर है, रेडियोलॉजिस्ट है, जो भी है वो उसको स्टडी करेगा और फिर अपने को डायग्नोस देगा, ठीक है, डायग्नोस करेगा और उसके बाद अपने को फिर ट्रीटमेंट दिया जाएगा उसके जो भी फर्दर केस है वो, ठीक है गाइस। Then ये कह रहे हैं कि इसके अंदर अपने को एक्सरेज की सीरीज को यूज़ करते हैं। नॉर्मल अपन एक्सरेज के अंदर क्या कह रहे थे, सिंगल एक्सरे बस बस एक्सपोज किया खत्म, लेकिन यहाँ ना एक सीरीज का यूज़ करते हैं रेडिएशन का या फिर बोल सकते हो एक्सरेज का, और एक्सरेज का यूज़ करके फिर अपन एक थ्री डी इमेज निकाल लेते हैं उसकी जो भी बोन है या सॉफ्ट टिश्यू की है अपने सिस्टम के अंदर, ठीक है गाइस। देन कह रहे हैं कि CT scan अपन परफॉर्म क्यों करते हैं, कोई भी इन्फेक्शंस को देखने के लिए, कोई भी बोन फ्रैक्चर्स है अपने को उसको ज़्यादा डिटेल में स्टडी करने के लिए अपन उसको ये करते हैं। जैसे हेड वगैरह में फ्रैक्चर हो गया ना, जैसे इंटरनल फ्रैक्चर हो गया या बोन्स वगैरह, तो उस केस में अपन सीटी बोली जाएगी और फिर उसकी फेस थ्री डी भी बनेगा, उसको थ्री डी के अंदर अपने को बिल्कुल परफेक्ट चीज़ें दिख जाएगी बोन विंडो के अंदर। देन ये कह रहा है कि कोई भी पिन पॉइंट लोकेशन होगी, जैसे मास या ट्यूमर्स की होगी, उनको स्टडी करने के लिए अपना CT scan किया जाएगा, या फिर ब्लड वेसल्स को स्टडी करने के लिए एंजियोग्राफी बोलते हैं, उस केस में यूज किया जाएगा, या फिर कोई भी इंटरनल इंजरी हो रही है पेशेंट को या कोई भी ब्लीडिंग वगैरह चेक करने के लिए अपन CT scan का यूज़ करते हैं। और उसके बाद कोई भी प्रोसीजर्स हो गई, जैसे गाइडिंग प्रोसीजर बायोप्सीज वगैरह हो गई, तो उस केस में भी अपने को ये CT scan का यूज़ करेंगे बायोप्सी के अंदर, क्योंकि ताकि आप पता चल सके कि हाँ यार इस एरिया से अपने को टिश्यू निकालना है। देन कह रहे हैं कि कोई भी मॉनिटरिंग करने के लिए, जैसे कोई भी डिजीज़ है पेशेंट को, जैसे, जैसे सबसे बेस्ट एग्जांपल लेते हैं अभी करंट का कोविड वाला, अगर कोविड हुआ तो उसका आप आज CT scan हुआ, किसी का दो दिन बाद, एक दिन बाद, जिस तरह उसका सेवेरिटी के अकॉर्डिंग उसका आप स्टडी करते हैं। देन कह रहा है कि और CT scan के अंदर जो पेशेंट की टेबल है वो उसके अंदर जाएगी और जो एक्सरे मशीन है ना, उस जो एक्सरे मशीन डिटेक्टर उसके जो उस गैंट्री में लगे हैं वो घूमेंगे और अपना जो टेबल है वो उसके अंदर जाएगा। तो ये किस तरह इमेज लेगा वो अपन नेक्स्ट वीडियो के अंदर कवर कर लेंगे। और देन अगर बात करें रिस्क कौन कौन से अपने को देखने को मिलेंगे, तो रिस्क सबसे पहले ना थोड़े से रिस्क देखने को मिलेंगे यार, कौन से रिस्क वर्सेस बेनिफिट का तो फैक्टर है ही है। वहीं अगर बात करें पेशेंट को कॉन्ट्रास्ट दिया जा रहा है तो उस केस के अंदर अपने को रिस्क है, क्योंकि पेशेंट को एलर्जी या फिर कुछ भी हो सकता है, तो एक बार अपने को पेशेंट की हिस्ट्री और उसका जो भी अपने जो एन एफ किडनी के फंक्शन टेस्ट के एफ टी बोलते हैं इनको, उसके अंदर अपने को ये क्रिएटिनिन वगैरह चेक करना होगा। देन कह रहा है अगर आप प्रेगनेंट हो, ठीक है, तो अपने जो भी रेडियोग्राफर है, जो भी CT scan हो रहा है, आप उनको बता सकते हो, क्योंकि यहाँ रेडिएशन का यूज हो रहा है, वो फिर कहीं ना कहीं इंपैक्ट करेगी। देन अगर बात करें CT scan के अंदर एक ये रिस्क रहता है कैंसर का, लेकिन कैंसर के ना सौ में से एक ही पेशेंट को कैंसर होने के चांसेस हैं, जैसे एक स्टडी के अकॉर्डिंग बात करें आप, जैसे एक, ठीक है। लेकिन अगर बात करें अपने को बेनिफिट क्या मिल रहा है, तो ये देखो एक CT scan के अंदर सौ में से एक को रिस्क है, लेकिन डायग्नोस में ये देखो अगर पेशेंट को कुछ भी यार कैंसर वगैरह है तो आप उसकी स्टार्टिंग स्टेज में पता चल गई उसको, फिर क्या एक उसको एक नया लाइफ प्रोवाइड की जा सकती है ना, तो इसीलिए अपन इसका यूज़ करते हैं, रिस्क वर्सेस बेनिफिट का फैक्टर यूज़ करते हैं अपन रेडिएशन सेफ्टी की अगर बात आए तो। देन अगर बात करें CT scan के अंदर यार ये चीज़ तो अपने हो गया, कोई रिस्क ऑफ कैंसर हो गया, एलर्जी वगैरह का मैंने आपको बता दिया, कॉन्ट्रास्ट डाई पेशेंट को अपन डाई देते हैं इंटरनल ऑर्गन को इनहेंस फुल डिटेल या इनहेंस स्टडी करने के लिए, तो उस केस में भी अगर पेशेंट को जो भी कुछ भी है, पेशेंट कोई दवाइयाँ वगैरह खा रहा है, तो उस केस में भी आपको डॉक्टर को बताना पड़ेगा ताकि इस तरह की आपको प्रॉब्लम फेस ना करनी पड़े। तो आज की वीडियो में इतना guys, okay thank you friends, have a nice day.